रविवार को पूरे देश में आजादी का जश्न बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया गया। मुईमद्पदेश की छिंदवारा जिला मुख्याले में हजारों आदिवासी आंदोलन पर उतारों हो गये हैं। जहें को देश आजादी का जश्न मना रहा है तो वहीं छिंदवारा के आदिवासी ये नारा लगा रहे हैं कि आदिवासी आज भी गुलाम हैं, हम आजाद नहीं हैं। यहीं नहीं उग्र रूप धारण करते हुए आदिवासी जेल भरों आंदोलन पर उतारों हो गये। दरसल छिंदवारा का आदिवासी समाज बीते लगभग दो महा से आंदोलन रथ है। पहले शांतिपूर्ण धरना प्रशन आदिवासी अंचल तामिया में चलता रहा। जहां उन्हें शासन प्रशासन से ग्यापन के माध्यम से अपनी मांग रखी थी। लगभग देड़ माध धरना प्रशन करने के बाद भी उनकी मांगे पूरी ना होने के चलते। आदिवासी समाज ने स्वतंतुरता दिवस पर जेल भरो आंदोलन शुरू कर दिया। आदिवासी पैदल मार्श करते वे छिंदवारा के जिला जेल में पहुंच कर अपनी ग तामिया में पदस्त थाना प्रभारी प्रीती मिश्रा ने आदिवासी समाज की बेटी के विवाह समारों में जाकर देवी देवताओं का अपमान किया और दूलहन बनी आदिवासी बेटी के साथ बत्तमीजी की। समाज की लोग भोजन कर रहे थे। उनके दोना पत्तलों क को लातों से फेंका जिससे पूरा समाच आक्रोशीर है दो माहां बीच चुके हैं हम शांतिपूर्ण ढंक से संबंधित थाना प्रभारी पर एक्ट्रो सिटी एक्ट के तहत कारवाई करने की मांग कर रहे हैं लेकिन हमारी मांगों के विपरित हमारे ही लोगों पर धाराय इसके द्वारा अपने करमचारीों को ले जाकर जो दुलहन चौक पर बैठी थी और जो कलसर हमारे रखे थे और हमारे दिरी जिताओं को लात मारके उन्होंने अपमान किया दुलहन को लात मारी तो जिससे पूरा आदिवासी समाज आकृशी थै और इसी बात को लेकर प्रति नहीं कि गई इसों समाज मोल रही है। हम अज़ाद का पर बातों को सुना नहीं जा रहाए। इसलिए आज हमने यह जेल भरो आंदोलन का आज नहीं है आज आज नहीं हमारा जो कहने का मतलब है जो है ठीक है पर हम उसका विरूद नहीं कर रहे हैं पर आज जो हमारा समाज है वह वह इस देश में आजाद नहीं है